ना व्यू क्रिएट करेंगे यहाँ पे, जो कि होम पेज यहाँ पे हमको सर्व करेगा। ओके, तो चलते हैं वी एस कोड में और हम जो हमने एक ऐप बनाया है उस ऐप के अंदर यहाँ पे कोई U R L dot P Y नहीं है, ठीक है। तो पहले तो अपने main U R L dot P Y में चलते हैं। ये कमेंट्स को मैं यहाँ से रिमूव करूँगा और देन यहाँ पे हम उसको पहले तो इंक्लूड कर लेते हैं। तो इंक्लूड करने के लिए हम यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे इंक्लूड। तो यहाँ पे एक इंक्लूड फंक्शन है जिसे इंपोर्ट करेंगे, ये हमने इंपोर्ट किया। ना यहाँ पे हमें पाथ पास करना है, तो पाथ डायरेक्टली हम नहीं पास करेंगे। तो यहाँ पे मैंने कहा पाथ, पाथ को हमने कॉल किया, यहाँ पे आपको पाथ देना है, तो मैंने सिंपली यहाँ पे एक एम्प्टी स्ट्रिंग पास कर दिया। इसके बाद हम यूज़ करेंगे इंक्लूड फंक्शन का, हमने इंक्लूड को कॉल किया। यहाँ पे आपको बताना है कि जो वो आपके ऐप का जो यू आर एल्स है, फाइल है, वो कहाँ रखा है। तो वो हमारे कोर्सेज डॉट इसके अंदर एक U R L dot P Y हम क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं सिंगल कोट में पास करूँगा courses dot U R Ls, courses slash U R Ls dot P Y, U R Ls dot P Y. अच्छा ओके, यहाँ पे आपको डॉट पी वाई लिखने की जरूरत नहीं है और यहाँ पे स्लैश नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा courses dot you R else. तो कोर्सेज एक फोल्डर है, उसके अंदर U R Ls dot P Y नाम का एक यहाँ पे फाइल हम क्रिएट करेंगे। ओके ना उसको हमने अभी सेव किया, कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करेंगे तो यहाँ पे एक एरर आता है। एरर क्या आता है कि यहाँ पे कोई भी U R Ls dot P Y नहीं है। ओके, तो हम उसको क्रिएट करेंगे। तो क्रिएट करने के लिए ये जो U R L dot P Y है इसका ही मैं एक कॉपी क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने इसको कहा सेव एज और उसको हम सेव करेंगे कोर्सेज के अंदर। ओके, तो वापस चलते हैं, बैक करेंगे इसको, ये आ गए हम कोर्सेज ऐप के अंदर और यहाँ पे हमने U R L dot P Y को सेव कर दिया। सेव कर दिया, अब हमको ज़रूरत नहीं है, इसको हमने रिमूव किया, यहाँ से भी हमने इसको रिमूव किया, ये होम पेज के लिए हमने क्रिएट किया है। तो यहाँ पर हमें एक फंक्शन पास करना पड़ेगा। तो एक फंक्शन मैं यहाँ पे डिफाइन कर लेता हूँ। मैंने कहा डिफाइन, डिफाइन मैंने इसको कहा होम। ओके, ये होम फंक्शन है, इसको मिलेगा यहाँ पे रिक्वेस्ट और इसको हमें यहाँ से रिटर्न करना है एच टी पी रिस्पॉन्स। तो सिंपली मैं यहाँ से रिटर्न करूँगा एच टी पी रिस्पॉन्स। तो इन, पहले तो इंपोर्ट करेंगे एच टी टी पी रिस्पॉन्स को। तो यहाँ पे हम कहेंगे फ्रॉम django से इंपोर्ट करना, मैंने कहा django डॉट, हमने यहाँ पर कहा शॉर्टकट्स, यहाँ से हमें इंपोर्ट करना है H T T P response. H T T P response ये आ गया, यहाँ से हम रिटर्न करेंगे H T T P response का ऑब्जेक्ट, इसके अंदर हमने कहा home page. Okay, now save किया। ये जो होम फंक्शन है इसको हम यहाँ पे पास करेंगे, तो हमने इसको पास कर दिया होम यहाँ पे। देन इसका एक नेम पास कर दिया, तो हमने कहा name is equal to home. Now उसको हमने सेव किया। कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करेंगे, अगेन हम इसको रन करेंगे। So Python manage dot P Y and then run server. तो एप्लीकेशन सक्सेसफुली रन हो चुका है। ना वापस चलते हैं, पेज को रीलोड करेंगे तो यहाँ पर आया नॉट फाउंड, क्या आया है यहाँ पे स्लैश। ओके, और ठीक है, तो एक काम कर लेते हैं, यहाँ से हम इस स्लैश को यहाँ से रिमूव करेंगे, स्लैश की हमको ज़रूरत नहीं है। ओके, नाउ एप्लीकेशन अगेन हुआ रीलोड, पेज को अगेन हमने रीलोड किया तो यहाँ पर क्या आया होम पेज।
परफेक्ट है। तो अभी हमने जस्ट यहाँ पे होम पेज लिखा और यहाँ पे डायरेक्टली यहीं पे हमने एक फंक्शन क्रिएट कर दिया। तो हम फंक्शन यहाँ क्रिएट नहीं करेंगे, इसके लिए हम अलग से जो व्यूज़ डॉट पी वाई होता है उसके अंदर करते हैं, ठीक है। तो इस व्यूज़ डॉट पी वाई के अंदर हम क्रिएट करेंगे, पर मैं व्यूज़ डॉट पी वाई के अंदर भी नहीं करता हूँ, ठीक है। मैं क्या करूँगा, एक फोल्डर क्रिएट करूँगा एक व्यूज़ नाम से और उसके अंदर मैं सारे व्यूज़ फाइल अलग अलग रखूँगा, ओके। तो ये जो व्यूज़ डॉट पी वाई है मैं इसको भी यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ, डिलीट कर दिया मैंने। ना कोर्सेज ऐप के अंदर मैं एक फोल्डर ऐड करूँगा, इस फोल्डर को मैंने नाम दिया व्यूज़, ओके। तो इसके अंदर मैं सारे व्यूज़ फाइल रखने वाला हूँ। उसके अंदर मैं एक फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पर कहा home page dot P Y, okay. So home page के लिए जो व्यू है वो मैं यहाँ पे क्रिएट करूँगा। ना यहाँ पे मैंने ये शॉर्टकट जो इंपोर्ट किया रेंडर उसको यहाँ पे पेस्ट किया। U R L dot P Y में जाएंगे, ये होम फंक्शन यहाँ से मुझे कट करना है। होम पेज में हम इसको यहाँ पे पेस्ट करेंगे। यहाँ पे हमने एच टी पी रिस्पॉन्स का यूज़ किया है तो मैं इसको भी यहाँ से कट करूँगा। सेव किया इसको, यहाँ पर हमने इसको पेस्ट कर दिया। परफेक्ट है। ना ये होम है तो उसको हमें वहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा। U R L dot P Y में ये होम है, तो यहाँ पर हमें होम इंपोर्ट करना है तो होम इंपोर्ट करेंगे। हमने कहा फ्रॉम, हमने यहाँ पर कहा django डॉट, हमने यहाँ पर कहा व्यूज़। यहाँ से मुझे इंपोर्ट करना है कौन सा फाइल, तो हमने यहाँ पर कहा होम पेज, ओके। तो यहाँ पे मैं कहूँगा होम पेज, तो ये मैंने उसको इंपोर्ट किया। परफेक्ट, नाउ सेव किया। होम पेज ये क्या है, home page dot P Y. ना उसको मैंने कॉपी किया, यहाँ पे मैं कहूँगा होम पेज डॉट होम, इसके अंदर होम नाम का हमने फंक्शन क्रिएट किया तो वो मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। नाउ सेव किया, वापस चलते हैं, यहाँ पर एक एरर आ चुका है। सो अगेन रीलोड करेंगे इसको। ओके, सो रीलोड हुआ, पर यहाँ पे एक प्रॉब्लम है कि जो होम पेज है वो django डॉट व्यूज़ से इंपोर्ट नहीं कर सकती। परफेक्ट, तो django व्यूज़ से नहीं करना है इसको, इसको करना है हमें कोर्सेज से। तो मैंने कहा courses dot views, courses dot views से हमने इंपोर्ट किया home page. Perfect, home page क्या है, ये एक फाइल, फाइल के अंदर है एक फंक्शन। परफेक्ट, तो अभी देखेंगे एप्लीकेशन रिस्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पे मैं इंपोर्ट होम पेज करके होम पेज डॉट होम ना लिख के मैं इस तरह से भी कर सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पर लिखा डॉट और मैंने यहाँ पर लिखा डॉट होम पेज और यहाँ से मैं इंपोर्ट कर सकता हूँ डायरेक्टली होम को इस तरह से। ना इसको मैं यहाँ से रिमूव करूँगा। परफेक्ट है। ना मैंने उसको सेव किया। ओके, सो एप्लीकेशन रीलोड हो चुका है, सब कुछ सही है। ना वापस चलते हैं पेज को अगेन मैंने रीलोड किया तो मुझे यहाँ पे सेम रिजल्ट मिल रहा है। रिजल्ट को हम थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। तो मैंने होम पेज के आगे डॉट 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 ऐड किया, एप्लीकेशन को सेव किया, एप्लीकेशन रीलोड हो चुका है। नाउ पेज को रीलोड किया तो यहाँ पर मुझे जो रिजल्ट है वो भी यहाँ पे मिल चुका है। ठीक है, तो यहाँ पे एक सिंपल सा हमने एक अभी व्यू क्रिएट किया हुआ है। तो अभी हम यहाँ पर काम नहीं करेंगे फ्रंट एंड पे, अभी हम देखेंगे एडमिन पैनल। तो हमें क्योंकि डेटा ऐड करना है तो अब डायरेक्टली हम काम करेंगे एडमिन पैनल पे, सारे मॉडल्स हम एक साथ क्रिएट करेंगे और सारा डेटा ऐड करेंगे। उसके बाद हम आएंगे क्लाइंट साइड पे।